देवी देवताओं की आराधना में एक रूप Mahakali का भी है। दुष्टों का नाश करने के लिए ही Mahakali ने यह रूप धारण किया था। माँ दुर्गा के नौ अवतारों में से एक है Mahakali का अवतार। वह महाकाल की पत्नी भी है। Mahakali भगवान शिव का एक रूप है। Mahakali शक्ति का एक भयानक रूप है। शास्त्रों में माँ काली के इस रूप को धारण करने के पीछे कई कथाएं प्रचलित हैं। काली माँ का क्रोध बहुत भयानक था, इतना भयानक कि उनके इस क्रोध को रोकने के लिए स्वयं शंकर जी ने उनके चरणों में आकर लेटना पड़ा। परंतु क्या आप जानते हैं पूरी कथा के बारे में, क्यों लेटना पड़ा भगवान शंकर को Mahakali के चरणों के नीचे? अगर नहीं तो चलिए जानते हैं इस कथा के माध्यम से। इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो शेयर और लाइक जरूर करिएगा। शास्त्रों में वर्णित कथा के अनुसार एक दैत्य रक्तबीज ने कठोर तपस्या के बल से वरदान पाया कि उसके खून की एक बूंद जहां पर भी गिरेगी उससे अनेकों दैत्यों का उत्पत्ति होगी। रक्तबीज ने इस वरदान से निर्दोष लोगों पर आतंक मचाना शुरू कर दिया। धीरे धीरे उसने तीनों लोकों पर आतंक मचा दिया। इतना ही नहीं, रक्तबीज देवताओं को भी ललकारने लगा, जिसके बाद देवताओं और दानवों के बीच भयंकर युद्ध छिड़ गया। देवताओं ने भी रक्तबीज को हराने की कोशिश में युद्ध किया। भयंकर युद्ध हुआ। देवताओं ने अपनी शक्तियों का पूरा प्रयोग किया, परंतु रक्तबीज के शरीर से खून की एक बूंद जमीन पर गिरते ही सैकड़ों दैत्य पैदा हो जाते। ऐसे में रक्तबीज को हराना लगभग नामुमकिन हो गया था। तब सभी देवताएं माँ काली की शरण में गए और प्रार्थना की। माँ काली ने राक्षसों का वध करना शुरू कर दिया। युद्ध के बीच में जब माँ काली ने रक्तबीज पर प्रहार किया तो उसके शरीर से खून की बूंदों से राक्षस अनगिनत संख्या में पैदा हो जाते। यह देख Mahakali ने अपनी जीभ का आकार बहुत बड़ा कर लिया। इसके बाद रक्तबीज का रक्त जमीन पर गिरने से पहले माँ काली की जीभ पर गिर जाता। इस प्रकार माँ काली ने रक्तबीज का वध किया, परंतु क्रोध के कारण माँ काली का गुस्सा बढ़ता जा रहा था। माँ काली का विकराल रूप देखकर सभी देवता भयभीत व परेशान हो गए, क्योंकि उन्हें शांत करना किसी के बस की बात नहीं थी। काली माँ का यह रूप विनाशकारी हो सकता था, इसीलिए सभी देवता भगवान शिव के पास पहुंचे और बोले कि आप ही माँ का क्रोध शांत कर सकते हैं। माँ काली के क्रोध को शांत करना भगवान शिव के लिए भी आसान नहीं था। भगवान शिव माँ काली के रास्ते में लेट गए। क्रोधित माँ काली ने जैसे ही भगवान शिव के ऊपर पांव रखा तो काली माँ का गुस्सा शांत हो गया। इस प्रकार भगवान शिव ने माँ काली के गुस्से को शांत किया।